Good morning everyone. I welcome to all of you. You are watching Education Arena.
नमस्कार प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपके असेसमेंट टेस्ट होने वाले हैं और वो टेस्ट ऑनलाइन अवसर ऐप पर होंगे। तो मैं आपके टेस्ट की तैयारी के लिए आपके पाठ्य पुस्तक में से चयनित पाठ दाएँ बाएँ चार दिशाएँ में से प्रश्न उत्तर करवाऊँगी। ये प्रश्न उत्तर ऑप्शनल टाइप के होंगे और आपको प्रश्न पढ़कर उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करना है। ये रहा हमारा पहला प्रश्न। सुबह स्कूल जाते समय सूर्य कौन सी दिशा में होता है? सुबह स्कूल जाते समय सूर्य कौन सी दिशा में होता है? हमारा ए ऑप्शन है पूर्व, बी ऑप्शन है पश्चिम, सी ऑप्शन है उत्तर और डी ऑप्शन है दक्षिण। तो कौन सी दिशा में होता है सूर्य? सही कहा आपने, ए पूर्व दिशा में। आइए बच्चों प्रश्न नंबर दो पढ़ते हैं। आपका मुंह पूर्व की तरफ हो तो आपके पीछे की तरफ कौन सी दिशा होगी? आपका मुंह पूर्व की तरफ हो तो आपके पीछे की तरफ कौन सी दिशा होगी? बच्चों मैं ए बी सी डी नहीं पढ़ूंगी, मैं सीधा ऑप्शन पढ़ूंगी, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। ठीक है, तो एक बार आइए बच्चों दोबारा से प्रश्न पढ़ते हैं। आपका मुंह पूर्व की तरफ हो तो आपके पीछे की तरफ कौन सी दिशा होगी? तो कौन सी दिशा होगी बच्चों? पूर्व, पश्चिम, उत्तर या दक्षिण? तो कौन सी होगी? सही कहा, बी ऑप्शन पश्चिम। तो आइए बच्चों प्रश्न नंबर तीन पढ़ते हैं। पूर्व दिशा में मुंह करके खड़े होने पर आपके दाएं हाथ की तरफ कौन सी दिशा होगी? तो ऑप्शन है पूर्व, पश्चिम, उत्तर या दक्षिण। तो कौन सी दिशा होगी बच्चों? सही कहा आपने, डी ऑप्शन दक्षिण। ठीक है, आइए बच्चों अब हम प्रश्न नंबर चार पढ़ते हैं। पूर्ण सूर्यास्त किस दिशा में होता है? पूर्ण सूर्यास्त किस दिशा में होता है? पूर्व, पश्चिम, उत्तर या दक्षिण? तो कौन सी दिशा में होता है बच्चों? सूर्य कौन सी दिशा में छिपता है? सही कहा, बी ऑप्शन पश्चिम दिशा में। आइए बच्चों प्रश्न नंबर पांच पढ़ते हैं।
दिशाओं की कुल संख्या कितनी है? दिशाओं की कुल संख्या कितनी है? चार, दो, तीन या चार? अब देखो बच्चों, दो ऑप्शन में चार आ गया, तो हमारे दो ऑप्शन तो आंसर नहीं हो सकते। एक एक को चयन करना हमने, तो हम ऐसे करते हैं कि एक ऑप्शन को हम चेंज कर लेते हैं, अपनी तरफ से हम दे देते हैं एक। ठीक है, तो अब पढ़ते हैं दिशाओं की कुल संख्या कितनी है? चार, दो, तीन या एक। तो कौन सी होगी इसका आंसर, कौन सा होगा? सही कहा आपने, हमारी चार दिशाएं होती है, यानी कि ए ऑप्शन। ठीक है, आइए बच्चों अब हम करते हैं प्रश्न नंबर छः। मानचित्र में ऊपर की तरफ कौन सी दिशा होती है? मानचित्र में ऊपर की तरफ कौन सी दिशा होती है? सही कहा आपने, पूर्व, पश्चिम, उत्तर या दक्षिण। तो कौन सी दिशा होती है बच्चों, कौन सी होगी? सही कहा सी, उत्तर। वेरी गुड, सी ऑप्शन होगा इसका उत्तर दिशा। आइए बच्चों प्रश्न नंबर सात करते हैं। राहुल के स्कूल में किस अभियान की शुरुआत होनी है? राहुल के स्कूल में किस अभियान की शुरुआत होनी है? तो किस अभियान की शुरुआत होनी है? देखो ऑप्शन, स्वच्छ भारत अभियान, सुंदर भारत अभियान, बेटी बचाओ अभियान या मेरा भारत महान। तो कौन से अभियान की शुरुआत होनी थी? सही कहा ए ऑप्शन, स्वच्छ भारत अभियान। तो आइए बच्चों प्रश्न नंबर आठ करते हैं। रैली के लिए किस रास्ते से जाना तय हुआ? रैली के लिए किस रास्ते से जाना तय हुआ? स्कूल के दाईं तरफ से, स्कूल के बाईं तरफ से, बीच वाले रास्ते से या फिर ऊपर वाले रास्ते से? तो हमारा उत्तर होगा ए ऑप्शन, स्कूल के दाईं तरफ से। तो आइए बच्चों अब हम करते हैं प्रश्न नंबर नौ। अध्यापिका ने इकबाल का कौन सा हाथ ऊपर रखवाया? अध्यापिका ने इकबाल का कौन सा हाथ ऊपर रखवाया? ऑप्शन है बाएं हाथ को, दाएं हाथ को, दोनों हाथों को या फिर किसी हाथ को भी नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा बच्चों? बी ऑप्शन, दाएं हाथ को। तो आइए बच्चों प्रश्न नंबर दस पढ़ते हैं। रैली में पार्क के बाद रास्ते में क्या आया? रैली में पार्क के बाद रास्ते में क्या आया? तो ऑप्शन पढ़ते हैं अस्पताल, हलवाई की दुकान या फिर दवाई की दुकान या सिनेमा हॉल। तो क्या आया था बच्चों? बिल्कुल ठीक, हमारा उत्तर होगा बी ऑप्शन, हलवाई की दुकान।
तो आइए बच्चों, प्रश्न नंबर ग्यारह पढ़ते हैं। सभी बच्चे क्या गा रहे थे? क्या गा रहे थे? ऑप्शन पढ़ रहे हैं, चलो। कविता, गाना, प्रार्थना या भक्ति गीत। तो सभी बच्चे क्या गा रहे थे? हमारा उत्तर होगा ए, सभी बच्चे कविता गा रहे थे। तो आइए बच्चों, प्रश्न नंबर बारह पढ़ते हैं। अध्यापिका ने किसका चित्र बनाया? अध्यापिका ने किसका चित्र बनाया? तो आइए बच्चों, ऑप्शन पढ़ते हैं। पाँव, हाथ, आँख या मुंह। तो किसका चित्र बनाया था बच्चों अध्यापिका ने? हाथ का, बी ऑप्शन। तो आइए बच्चों, प्रश्न नंबर तेरह पढ़ते हैं। सभी बच्चे रैली निकालने कहाँ गए? सभी बच्चे रैली निकालने कहाँ गए? ऑप्शन है स्कूल, शहर, गांव या कस्बा। तो हमारा उत्तर क्या होगा बच्चों? गांव, सी ऑप्शन। ठीक है, तो आइए बच्चों, हम प्रश्न नंबर फोर्टीन पढ़ते हैं, चौदह है। राहुल और उसके साथी रैली के लिए क्या बना रहे थे? पोस्टर, पेंटिंग, हाथ या कपड़े। क्या बना रहे थे? हमारा उत्तर है ए, पोस्टर। तो आइए बच्चों, अब हम प्रश्न नंबर पंद्रह पढ़ते हैं। सूरज सूरज उगता रोज जिधर से पूर्व दिशा कहलाती, ठीक हमारे पीछे वाली पश्चिम जानी जाती। बाई ओर हमारे उत्तर दक्षिण होती दाएं, चार दिशाओं की दुनिया में हम सब महिमा गाएं। यह लयबद्ध पंक्तियां किसके द्वारा रचित है? हमारे ऑप्शन है बच्चों, हरिवंश राय बच्चन जी, घमंडी लाल अग्रवाल जी, सुनील दत्त जी या रोहताश कुमार जी। तो हमारा उत्तर क्या होगा बच्चों? बी ऑप्शन, घमंडी लाल अग्रवाल जी। ठीक है, तो आइए बच्चों, प्रश्न नंबर सोलह करते हैं। यदि आप छिपते हुए सूरज की तरफ मुंह करके खड़े हों तो हमारे सामने कौन सी दिशा और हमारे पीछे कौन सी दिशा होगी? देखो बच्चों, इसमें दो प्रश्न हैं एक ही प्रश्न में। क्या अगर सूरज छिप रहा हो तो हमारे, हम सूरज छिपते हुए सूरज की तरफ मुंह करके खड़े होंगे तो हमारे सामने कौन सी दिशा होगी और पीछे कौन सी दिशा होगी? तो ऑप्शन पढ़ते हैं, पश्चिम पूर्व, पूर्व पश्चिम, उत्तर दक्षिण या दक्षिण उत्तर। तो कौन सी होगी? हमारा सही उत्तर होगा बच्चों ए, पश्चिम तरफ मुंह करके खड़े होंगे तो हमारी दिशा होगी पश्चिम और हमारी पीठ की तरफ होगी पूर्व। ठीक है बच्चों।
तो आइए बच्चों, अब हम प्रश्न नंबर सत्रह पढ़ते हैं। रैली के दौरान बच्चे अपने साथ जो तख्तियां लिए हुए थे उन पर क्या स्लोगन लिखे हुए थे? देखिए ऑप्शन पढ़ते हैं, स्वच्छ भारत, स्वच्छ हरियाणा, स्वस्थ हरियाणा। बी ऑप्शन है हम सबका नारा स्वच्छ भारत हमारा। और सी ऑप्शन है साफ सफाई सबकी भलाई। डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो कौन सा होगा हमारा उत्तर? डी ऑप्शन उपरोक्त सभी। तो आइए बच्चों, अब हम प्रश्न नंबर अठारह पढ़ते हैं। अध्यापिका ने बच्चों को रैली के दौरान कौन-कौन से स्थानों पर ध्यान देने के निर्देश दिए? ठीक है, तो अध्यापिका ने बच्चों को रैली के दौरान कौन-कौन से स्थानों पर ध्यान देने के निर्देश दिए? ऑप्शन पढ़ते हैं, कुआं, अस्पताल, दुकानें और पार्क या फिर सभी। तो हमारा आंसर क्या होगा बच्चों? डी ऑप्शन सभी पर, कुआं, अस्पताल, दुकानें और पार्क सभी पर। ठीक है, तब हम प्रश्न नंबर उन्नीस पढ़ते हैं। यदि स्थानों को चिन्हों द्वारा दिखाया जाए, यदि स्थानों को चिन्हों द्वारा दिखाया जाए तो ऐसे चित्रों को क्या कहेंगे? रेखा चित्र, नक्शा, क और ख दोनों या फिर तालिका। तो क्या कहेंगे बच्चों? क और ख यानी रेखा चित्र और नक्शा। हमारा उत्तर होगा सी। ठीक है, तो आइए बच्चों हम प्रश्न नंबर बीस पढ़ रहे हैं। दायां हाथ कौन सा होता है? सीधा हाथ, उल्टा हाथ, बायां हाथ या उपरोक्त सभी। तो दायां हाथ कौन सा होता है बच्चों हमारा? हमारा उत्तर होगा सीधा हाथ। ठीक है, तो बच्चों आपको इन प्रश्नों की तैयारी अच्छे से करनी है और सही प्रश्न, सही उत्तर का चयन करना है। ठीक है बच्चों, अपने असेसमेंट टेस्ट की अच्छे से तैयारी करना, इन प्रश्नों को अच्छे से याद करना और अभ्यास करना। ठीक है बच्चों।